Namaskar Doston, आप लोगों का आपके YouTube channel MSKBM institute में स्वागत है। देखिए, जैक बोर्ड का जो आप लोग का टेंथ और ट्वेल्थ का जो एग्जाम होने वाला था, सेकेंडरी, माध्यमिक और इंटरमीडिएट का, उसका डेट आ चुका है। जैक बोर्ड ने रिलीज कर दिया है। झारखंड झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची के द्वारा ये डेट रिलीज किया गया है। ठीक है, टेंथ बोर्ड और ट्वेल्थ बोर्ड के लिए। देखिए, ये जो डेट है वो आपका जो एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, जो मैट्रिक का एग्जाम होने वाला है, सेकेंडरी एग्जाम, माध्यमिक एग्जाम, वो फर्स्ट सिटिंग में होने वाला है 9:45 AM से 1:05 PM तक। <clears throat> सेम उसी तरह जो इंटरमीडिएट का एग्जाम होने वाला है वो सेकंड सिटिंग में होगा आपका 2 PM से 5:20 PM तक। ठीक है, आपको पता है टर्म वन और टर्म टू जो हो रहा था वो तो नहीं होगा, एक साथ एग्जाम होगा। तो पहला जो होगा वो आपका O M R sheet based होगा, एम सी क्यू बेस्ड होगा, वो होगा 9:45 से लेकर 11:20 AM तक। उसके बाद आपको बीच में पाँच मिनट के लिए बुकलेट मिलेगा। उसके बाद क्वेश्चन आंसर बुकलेट कहने का मतलब है कि इसमें आपको आंसर लिखना होगा 11:25 से स्टार्ट होके <clears throat> 1:05 तक। ठीक है, एक बजकर पाँच मिनट तक। ठीक है, ओ एम आर सीट इसी तरह ट्वेल्थ में मिलेगा आपको दो बजे से तीन पैंतीस तक, फिर तीन चालीस से आपको आंसर बुक मिलेगा पाँच बीस तक। ठीक, आपका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है फोर्टीन मार्च से। अब ध्यान में रख लीजिए डेट <clears throat> फोर्टीन मार्च। अब उस दिन कौन कौन सा एग्जाम है उसके बारे में यदि हम बात करते हैं, सब्जेक्ट की यदि हम बात करते हैं तो देखिए सब्जेक्ट में हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कि फोर्टीन मार्च को कोई भी मेन सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं है। यदि हम बात करते हैं तो अधिकतर लोगों का ये सब्जेक्ट नहीं रहता है, तो मेन सब्जेक्ट नहीं है, वोकेशनल सब्जेक्ट्स है। <clears throat> दोनों दिन वोकेशनल सब्जेक्ट्स है। पहले मैं टेंथ की बात कर लेता हूँ। तो टेंथ में जो जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है मैं उसकी बात करता हूँ। तो आप यहाँ पे देखिए, जो सबसे पहला एग्जाम स्टार्ट है वो है ट्वेंटियथ मार्च को, सोशल science ट्वेंटियथ मार्च को होने वाला है पहला एग्जाम। ठीक है, जो मेन एग्जाम है आपका। उसके बाद दूसरा एग्जाम होने वाला है ट्वेंटी टू को, ट्वेंटी टू मार्च को, ट्वेंटी टू मार्च को hindi का एग्जाम होगा। इसके बाद है आपका ट्वेंटी फोर मार्च। <clears throat> देखिए आपका ट्वेंटी मार्च से एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। मेन एग्जाम यदि हम बात करते हैं मैथ्स, उसके बाद है देखिए कौन कौन सा डेट है मार्क कर लीजिए। एक है बीस मार्च, फिर है बाईस मार्च, फिर है चौबीस मार्च, फिर है आपका सत्ताईस मार्च, फिर है आपका उनतीस मार्च। <clears throat> ठीक है, और संस्कृत है तीन अप्रैल को। ये एग्ज़ाम है टेंथ के लिए बीस, बाईस, चौबीस, सत्ताईस, उनतीस और तीन अप्रैल। <clears throat> तीन अप्रैल को आपका एग्ज़ाम खत्म है। ठीक है, ये रहा हम लोग का टेंथ बोर्ड का। ट्वेल्थ में यदि हम बात करते हैं तो ट्वेल्थ बोर्ड में देखिए किसका किसका एग्जाम है हम लोग यदि बात करते हैं तो <clears throat> उसके बाद और सारा एग्जाम है, तो आप देख सकते हैं इसमें आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि बाकी सारा एग्जाम किस किस दिन पड़ रहा है। उर्दू, बंगाली, उड़िया, आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि <clears throat> ओ एम आर दिया जाएगा आपको, यहाँ पे लिखा गया है आवश्यक निर्देश, कुल पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा अवलोकन हेतु, मतलब आपको पढ़ने के लिए। <clears throat> ट्वेल्थ की यदि हम बात करते हैं तो ट्वेल्थ का देखिए आपका एग्जाम किस किस दिन है, जो एग्जाम स्टार्ट होगा आपका फोर्टीन मार्च को वोकेशनल सब्जेक्ट है, आईए का एग्जाम जो hindi होगा और इंग्लिश होगा वो फिफ्टीन मार्च को होने वाला है। कितने मार्च को? फिफ्टींथ मार्च। <clears throat> इंग्लिश जो आईएससी और आईकॉम के लिए होगा और उसके साथ hindi वो कितने मार्च को होने वाला है? सिक्सटीन मार्च को। आईए के लिए जो एडिशनल सब्जेक्ट है इलेक्टिव लैंग्वेज या एडिशनल लैंग्वेज जो आईएससी आईकॉम के लिए होगा वो है सेवनटीन मार्च को। <coughs> फिर आपका म्यूजिक और कंप्यूटर्स है एटीन्थ मार्च को। इकोनॉमिक्स है आपका ट्वेंटी मार्च को। आईए के लिए भी, आईए के लिए एंथ्रोपोलॉजी है उस दिन और आईएससी और आईकॉम के लिए इकोनॉमिक्स है। <clears throat> आईए के लिए यदि मैं बात करता हूँ तो हिस्ट्री आपका ट्वेंटी वन मार्च को है, फिर फिजिक्स है ट्वेंटी टू मार्च को, आईकॉम के लिए अकाउंटेंसी है। सेम इसी तरह से आपका लिखा गया है कि किस किस दिन एग्जाम है। <clears throat> ठीक, तो मैं यदि science वाले का यदि हम यहाँ पे मार्क करते हैं कि science वाले का एग्जाम किस किस दिन है तो उसको देखिएगा मार्क कर रहे हैं यहाँ पे हम science वाले लोग का एग्जाम किस किस दिन पड़ रहा है। <coughs> तो देखिए यहाँ पे जो जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, एक है सिक्सटीन मार्च इंग्लिश, ठीक, उसके बाद देखिए यहाँ पे कंप्यूटर science जिसका होगा उसका एटीन मार्च को है। मान लीजिए जिन्होंने <clears throat> इकोनॉमिक्स लिया था उसका ट्वेंटियथ मार्च को है, फिजिक्स जो है वो ट्वेंटी टू मार्च को है। फिर आता है आपका मैथ्स, मैथ्स ट्वेंटी सेवन को है। उसके बाद है आपका केमिस्ट्री ट्वेंटी नाइन को। <coughs> ये आपका मेन सब्जेक्ट है जिसका एग्ज़ाम का टाइम टेबल दे दिया गया, ठीक है। तो आप लोग अपना तैयारी करते रहे। आपका डेट भी आ चुका है कि एग्ज़ाम कब होने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को दोगुना कर दे जिससे आप लोग का रिजल्ट और अच्छा हो। ठीक, आप यदि चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस चैनल में आपको टेंथ ट्वेल्थ का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, मॉडल पेपर का, प्रीवियस ईयर का, तो आप जाके उसे विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं, आपको उसे बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। ठीक है, हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।